संस्कृत साहित्य का एक ही सितारा है। पूरे संस्कृत साहित्य में जो सबसे ज़्यादा फ़ेमस है वो है कालिदास। इनकी रचनाएँ इतनी गदर और शानदार और अद्भुत हैं कि आज तक पढ़ने वाला लोग भूलता नहीं। बहुत ही विख्यात, सबसे ज़्यादा विख्यात अगर कोई चीज़ है संस्कृत साहित्य में तो है कालिदास। संस्कृत साहित्य के श्रेष्ठ कवि तथा नाटककार कालिदास कहे जाते हैं। उत्कर्ष की समीक्षा को छोड़, काव्यगत उत्कर्ष की समीक्षा को छोड़कर इनके विषय में सब कुछ विवादास्पद है। इनका जन्म कहाँ हुआ किसी को नहीं पता, मरण कहाँ हुआ किसी को नहीं पता, क्या थे कुछ नहीं पता। थोड़ी बहुत चीज़ें मिल जाती हैं पर परफेक्ट चीज़ें नहीं मिलती, सारी चीज़ विवाद में। इनके मूल स्थान और कर्म क्षेत्र को लेकर आज भी इतिहासकार में विवाद है। कालिदास के नाम से प्राय चालीस रचनाएँ का निर्देश मिलता है। चालीस रचनाएँ, भाई साहब, इतनी रचनाएँ तो अधिकतर किसी की मिली नहीं है। एक रचना मिलती है वो भी आधी अधूरी, किंतु इनमें मूल एवं प्राचीन कालिदास की सात रचनाएँ ही प्रमाण सिद्ध होती हैं। मिलती तो इनकी चालीस रचनाएँ हैं, पर प्रमाणिक तौर पर सिद्ध होती है कि हाँ ये कालिदास ने लिखा, वो सात ही हैं। तो आप समझ सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं और जो राइटर होंगे उनका क्या हाल हुआ होगा। इनमें दो महाकाव्य है। महाकाव्य जो सर्गों में विभक्त होता है, आठ अध्याय से कम नहीं होना चाहिए। सर्गों के नाम उसके अनुसार रखे जाते हैं, कथानक के अनुसार। तो पहला जो महाकाव्य उनका है कुमार संभव, बहुत ज़्यादा फ़ेमस, सबसे ज़्यादा कुमार संभव। दूसरा रघुवंशम। इसके अतिरिक्त तीन नाटक हैं, मालविकाग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुंतलम। अभिज्ञान शाकुंतलम सर्वविश्व वांग्मय के रूप में जाना जाता है। नाटक इतना प्रसिद्ध है कि आज पूरे विश्व में प्रचलित है। और इसके कालिदास के दो गीत काव्य खंड के रूप, खंड काव्य, गीत काव्य खंड काव्य एक ही है, उसके रूप में मिल दिखाई देता है। एक दू, पहला ऋतु संहार, दूसरा मेघदूत। मेघदूत बहुत ज़्यादा फ़ेमस है, बादलों के द्वारा पत्र लिखा जाना काफ़ी बहुत बहुत फ़ेमस है। कालिदास के संबंध में अनेक, कालिदास के संबंध में अनेक दंत कथाएँ प्रचलित हैं। उन्हें परंपरा से विक्रमादित्य नामक राजा की सभा के नवरत्नों में अन्य अन्यतम माना जाता था कि ये राज्यसभा के नवरत्न विक्रमादित्य के नवरत्नों में आते हैं। एक किंवदंतियों में यह भी है कि कालिदास सिंह, सिंहल नरेश कुमार दास पाँच सौ ईस्वी के आसपास के माना जाता है, इसके मित्र थे। इसका अंतिम समय लंका में ही बीता, जहाँ एक वेश्या ने धन लोभ में इनकी हत्या कर दी, ऐसा माना जाता है। एक किंवदंती के अनुसार कालिदास बाल्यावस्था में अत्यंत मूर्ख थे। ये भी हाँ, ये अधिकतर चीज़ें मिल जाती हैं ये मूर्ख वाली। पंडित ने षड्यंत्र करके उस समय श्रेष्ठा विदुषी, मतलब सबसे ज़्यादा विद्वान जो विदुषी थी, ज्ञानगर्विता विद्योत्तमा नाम था उसका, उस से इसका विवाह कर देते हैं। मूल शास्त्रार्थ में कालिदास से विद्योत्तमा का पराजय दिखाई गई, किंतु विवाह के अनंतर पत्नी के अपमानित हो अपमानित होकर कालिदास ने काली की उपासना की और पुनः विदुषी पत्नी के पास विद्यमान होकर पहुँचे।
चोट कुछ बोला होगा उनकी पत्नी ने, उन्हें चोट लग गई होगी दिल पे, फिर उन्होंने काली की उपासना की और ज्ञान प्राप्त किया और वापस आए अपने पत्नी के पास। इसमें ग्रंथों के अनुशीलन में परोक्ष यह ग्रंथ यह ज्ञात होता है कि कालिदास जन्म से ब्राह्मण तथा शिव भक्त थे। कालिदास जन्म से ब्राह्मण थे और शिव भक्त के रूप में माना जाता है, परंतु इन्होंने काली की उपासना की। रघुवंश एवं मेघदूत में भारत के भौगोलिक वर्णनों के अनुमान होता है कि कालिदास ने भारत की विस्तृत यात्रा की थी। हाँ, इन्हें कुछ लोग कश्मीर का भी मानते हैं, इन्होंने इतना अच्छा वर्णन किया है, इन्हें कश्मीर का भी माना जाता है। और रघुवंशम और मेघदूत देख के इन्हें काली सब समझ गया कि हाँ इन्होंने भारत का विस्तृत भ्रमण जरूर किया है। उज्जैनी हिमालय उनके भौगोलिक वर्णन यथार्थ और स्वाभाविक है और जो उन्होंने बताया वो साक्षात रूप में प्रमाणित है। हिमालय और उज्जैनी के प्रति इनका विशेष आकर्षण था। उज्जैनी के बारे में बहुत ज़्यादा इन्होंने विस्तृत वर्णन किया गया है। हिमालय और उज्जैनी विशेष आकर्षण था, किंतु कोई संकीर्ण क्षेत्रीय भाव इनमें नहीं मिलती है। संकीर्ण क्षेत्रीय भाव नहीं मिला इनका। इनका जो समय डेढ़ सौ ईस्वी के ईस्वी पूर्व के आसमान मा, आसपास माना जाता है और सही भी है। तो कालिदास के बारे में यदि आता है तो थोड़े छोटे छोटे पॉइंट हैं जो आप बना के लिख सकते हैं और इससे बाहर मुझे नहीं लगता कुछ लिखने की ज़रूरत है। मैंने बता दिया इनका जन्म डेढ़ सौ ईस्वी आस पास माना जाता है। इनकी रचनाएँ कुछ मिलती हैं, इन्होंने क्या लिखा है, यही लिखना होता है, बस थोड़ा बढ़ा चढ़ा के आप अपने अनुसार बना के लिख सकते, बढ़ा चढ़ा के नहीं, इसी को विस्तार पूर्वक वर्णन कर देंगे तो आराम से ये पेपर में लिखने लायक हो जाएगा। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.